Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपने YouTube channel I Q students point. Guys, आप लोगों की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं। आप लोगों के Addmission को लेकर, Result को लेकर, फ़ी रिसिप्ट को लेकर, पेमेंट को लेकर, किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग आपको किसी ना किसी चीज़ में प्रॉब्लम हो ही रही है। देखो, अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो और आपने सेकंड ईयर में Addmission लिया है तो फर्स्ट ईयर में आपने बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस किया होगा, तो आप लोगों के उसमें डाउट नहीं होने चाहिए। और अगर आप फाइनल ईयर में आ गए हो तब तो बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। ये सारी चीज़ें जब आप दो साल झेल कर आ ही चुके हो तो फाइनल ईयर में झेलने की कोई क्या प्रॉब्लम हो सकती है। खैर कोई बात नहीं, आज की जो वीडियो है वो किसी क्लास पे बेस नहीं है। ये मैंने आपका छोटा सा सेशन रखा है, एक डाउट सेशन, जिसके अंदर आपके सारे डाउट्स को मैं क्लियर कर देती हूँ। क्योंकि बहुत सारे बच्चे जॉब करते हैं, कहीं बिजी हैं, कहीं कुछ है, कि किसके पास मोबाइल नहीं है, नेट नहीं है, तो वो बच्चा आराम से अपने ये वीडियो देख सकता है, नहीं तो मैं आपका लाइव सेशन भी रख सकती थी। ठीक है, सो इसके अंदर आपकी fee receipt, Addmission, E R A B fail, Result, timing, place, सारी सब चीज़ें, सब इंक्लूडिंग ऑल थिंग्स मैं इसमें क्लियर कर देती हूँ। बाकी जो भी आपका डाउट रहेगा, मुझे पता है बिल्कुल रहेगा, हंड्रेड परसेंट रहेगा ही रहेगा, सब कुछ क्लियर करने के बाद भी आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ लीजिएगा। ठीक है, अब हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। ये नहीं कि पहले Addmission पहुंच गए फिर रिसिप्ट पहुंच गए, नहीं, हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, सबसे पहले है आपका क्या, semester mode and annual mode E R A B fail problem. ठीक है, आपका चाहे आप सेमेस्टर मोड के बच्चे मीन्स 2019 में जिन्होंने Addmission लिया था और 2019 से पहले जिन्होंने Addmission लिया था वो थे Annual Mode के स्टूडेंट्स। ठीक है, तो उन सभी बच्चों को इस बात पर गौर करना है और ध्यान रखना है कि मैं आप लोगों को क्या बता रही हूँ। अगर आप लोगों की फर्स्ट सेमेस्टर में बैक आई है तो उसका पेपर आपका थर्ड सेमेस्टर में होगा। मतलब अभी वाले बच्चों की जो सेमेस्टर मोड के बच्चे हैं, मैं पहले उनकी बात कर रही हूँ, जिन्होंने अभी थर्ड सेमेस्टर में सब्जेक्ट फिल करे हैं अपने थर्ड सेमेस्टर के लिए, सेकेंड ईयर में सब्जेक्ट लिया है, उसके अंदर अगर आपकी फर्स्ट सेमेस्टर में बैक है तो उसका पेपर आप अभी फिल करोगे। ये बात याद रखना, मैं दोबारा रिपीट नहीं करूँगी। सेकेंड सेमेस्टर में बैक है, उसका पेपर फोर्थ सेमेस्टर में होगा, बट पेपर अभी फिल होगा। जो अभी ये फॉर्म आए हैं उन्हीं के अंदर आपको अपना पेपर फिल करना है। थर्ड सेमेस्टर में बैक है तो वो फिफ्थ सेमेस्टर में होगा, फोर्थ में है तो वो सिक्स सेमेस्टर में होगा आपका पेपर। ठीक है, अब आते हैं आपका पेपर फिल करने की जो भी चीज़ है वो कैसे होगा। देखो, अगर मान लो जैसे मैं स्टूडेंट हूँ और निक्की मैम की थर्ड सेमेस्टर में बैक आई है, और निक्की मैम की जब थर्ड सेमेस्टर में बैक आई तो वो जाहिर है फिफ्थ सेमेस्टर तक पहुँच ही गई। तो फिफ्थ सेमेस्टर में निक्की मैम उस थर्ड सेमेस्टर के सब्जेक्ट का बैक का पेपर इस ही टाइम फिफ्थ सेमेस्टर के सब्जेक्ट्स फिल करने के टाइम पे ही फिल करेंगी, ताकि वो पेपर दे दें।
बाय चांस निक्की मैम की फोर्थ सेमेस्टर में बैक आई है तो वो इसी टाइम अपना पेपर फिल करेंगी ताकि वो सिक्स सेमेस्टर में मई जून में अपना पेपर दे दें। ठीक है, ये वाली बात को आप याद रखना। ऐसे ही सभी सेमेस्टर्स के जो बच्चे हैं वो अपनी इस बात को अपने ऊपर लागू कर सकते हैं, आई I mean mean करेंगे, कर सकते नहीं हैं। अब आते हैं एनुअल मोड के बच्चे। देखो एनुअल मोड के बच्चों को इस टाइम बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज हो रही हैं क्योंकि इनके लिए कोई भी चीज़ें प्रोवाइड नहीं करी जा रही हैं। सबसे पहली बात, अगर आप एनुअल मोड की, चलो मैं अपने आप को बोल देती हूँ किस किस का एग्जांपल दूँ। मैंने 2017 या 18 में 18 में एडमिशन लिया, मैं एनुअल मोड फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट थी। उसके बाद अगर मेरी फर्स्ट ईयर में बैक थी तो वो मेरा पेपर सेकेंड ईयर में होना था। बाय चांस मैंने नहीं दिया तो वो मैं सेकेंड ईयर का पेपर थर्ड ईयर में दे दूँगी, लेकिन सेकेंड ईयर में बैक है तो वो मैं थर्ड ईयर में दूँगी। और अगर मेरी थर्ड ईयर में ई आर आई है, ई आर इसेंशियल रिपीट होता है स्टूडेंट, ई आर का मतलब एरर नहीं होता। बहुत सारे बच्चे इसको एरर बोल रहे हैं, एरर नहीं होता। ई आर का मतलब होता है इसेंशियल रिपीट, मतलब मैंने एक सब्जेक्ट को ख़राब करा और ख़राब करने के बाद उस सब्जेक्ट में मुझे, मतलब ख़राब इन द सेंस कि आंसर छोटा लिखा या सही नहीं लिखा, और फिर उसके बाद उसमें उन सोल के या फिर रेगुलर कॉलेज का या कोई भी कॉलेज के टीचर ने मुझे उसके अंदर रोक दिया कि निक्की मैम आप रुक जाओ, आपने पेपर सही से नहीं दिया है, आप इस पेपर को रिपीट करो। तो ये वाली बात दी गई है ई आर के अंदर, ठीक है। थर्ड ईयर का बच्चा पेपर कब देगा? थर्ड ईयर का बच्चा, जैसे फाइनल ईयर का भी रिजल्ट आया है, तो वो बच्चा ई आर का पेपर अपना कैसे देगा, कब देगा? अरे आप कैसे बता सकते हो, बताती हूँ। आप अपना पेपर मई जून में दोगे, मीन्स जब सेमेस्टर मोड के बच्चों का सिक्स सेमेस्टर होगा, सिक्स सेमेस्टर की बात यहाँ हो रही है, ठीक है, तो इन बच्चों के साथ आप अपना पेपर दोगे जिस भी सब्जेक्ट में ई आर आई है। दूसरी बात, अगर आपका एबसेंट है तो एबसेंट के लिए जो फॉर्म मैंने बताया था वो मैं बहुत बार बता चुकी हूँ, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर देती हूँ, आप उसको फिल कर लो, ठीक है। चाहे वो सेमेस्टर मोड का बच्चा है या एबसेंट का, वो एनुअल मोड का बच्चा है, सॉरी, ठीक है। तीसरी बात, अगर आप लोगों का ई आर है, ए बी है, मैंने बता दिया। अब फेल अगर लिखा हुआ है, ठीक है ना, देखो ई आर का पेपर तो आपको देना पड़ेगा, लेकिन ई आर देने के बजाय उन्होंने फेल लिख दिया है, तो आप उसके लिए भी डिपार्टमेंट में कांटेक्ट करो, क्योंकि फेल का मतलब, मतलब अगर आपकी वहाँ पे ई आर होता ना तो उसमें ज़ीरो ज़ीरो होता, फिर उसके बाद ई आर होता, लेकिन उसमें फेल लिख दिया गया है, तो आप उसके लिए डिपार्टमेंट में कांटेक्ट कीजिए, उसका जो सॉल्यूशन है वो आपको दे देंगे। हो भी सकता है कि बाई चांस वैसे ही आपको ई आर दे दी गई हो कि पेपर चेक नहीं हुआ हो या कोई और बात हो, लेकिन अगर आपकी गलती है तो आपको ई आर मिलेगी ही मिलेगी। एग्जाम्पल के तौर पे आज एक स्टूडेंट ने मुझे अपना रिजल्ट भेजा और उसमें बोला कि मैम जैसे मेरे सब्जेक्ट में दो सब्जेक्ट्स में ई आर थी, हिंदी में और एक पंजाबी का सब्जेक्ट था उसका, लेकिन मैंने जब एप्लीकेशन डाली जो रेडिसल फॉर्म था ग्रीवेंस वाला वो डाला, तो उसके बाद मेरी हिंदी की जो ई आर थी वो हट गई, लेकिन पंजाबी की नहीं हटी। तो इसका मतलब ये था कि एक सब्जेक्ट में उसका जो फेल दोनों में लिखा हुआ था, लेकिन हिंदी वाले सब्जेक्ट में उसका फेल उनकी गलती से दिया गया था, उन्होंने उसको ठीक कर दिया, लेकिन पंजाबी के अंदर उसकी गलती थी, उसने पेपर ठीक से नहीं करा था, इसलिए उसकी वो ई आर उसके अंदर रही और वो बच्चा पेपर अब देगा। ठीक है, तो ये थी आपकी सेमेस्टर मोड और Annual मोड की ई आर, ए बी और फेल की झंझट, मैंने ख़त्म कर दी है। प्लीज़ मुझसे ये दोबारा मत पूछना, मैं पक गई हूँ एक ही चीज़ को बताते बताते। अब आती है टाइमिंग। देखो सेमेस्टर मोड वाले जो बच्चे हैं उन लोगों के लिए टाइमिंग 10 बजे से 4 बजे तक की साउथ कैंपस दी गई है अपने ए बी या फिर फेल के रिगार्डिंग जाने के लिए। ऐसे ही मत पहुंच जाना घूमने, ना ई आर को लेकर जाना, अगर फेल है और ए बी है, ठीक है, उस चीज़ को लेकर, मतलब ई आर वही दे रखी है जो फेल है। बट अगर आपका ये कंफर्म हो चुका है, जस्ट लाइक मैंने जो एग्जांपल दिया था कि पंजाबी का सही नहीं हुआ, हिंदी का सही हो गया, अगर ये आपका ठीक हो चुका है तो फिर आप ई आर के पेपर की तैयारी करो बच्चा, आप लोगों को पेपर देना पड़ेगा। ठीक है, अगर आप सेमेस्टर मोड के स्टूडेंट हैं आप लोगों को साउथ कैंपस जाना है, साउथ कैंपस मोतीबाग का, ठीक है। और अगर आप Annual मोड के बच्चे हैं, मीन्स 2018 में जिन्होंने Addmission लिया था और जिनका भी फाइनल ईयर ख़त्म हुआ है, तो या फिर जिन्होंने 2017 में लिया था और उनके किसी सब्जेक्ट में ए बी वाली प्रॉब्लम आ रही है या फेल वाली आ रही है, तो आप लोगों को 4 से 10 का टाइम नॉर्थ कैंपस दिया गया है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये मैं आपको बिल्कुल कंफर्म बता रही हूँ क्योंकि मैंने ये बात को खुद देखा है कि टीचर्स ने Annual मोड के बच्चों को साउथ नॉर्थ कैंपस में उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया है और सेमेस्टर मोड के बच्चों को साउथ कैंपस में भगा दिया। ठीक है, दूसरी बात यह है कि आप लोग अब मान लो जैसे सेमेस्टर मोड का एक बच्चा है, वो साउथ कैंपस गया और वहाँ के टीचर ने बोला कि भाई आप अपनी प्रॉब्लम के लिए नॉर्थ कैंपस जाओ, तो प्लीज़ अगले दिन मुझे कमेंट में आके सुनाना नहीं कि मैम आपने तो मुझे साउथ भेज दिया था, मुझे नॉर्थ जाना था। वो कुछ चीज़ को सोचकर बोलेंगे कि आप लोग नॉर्थ कैंपस जाओ, अदरवाइज़ वो आपकी प्रॉब्लम साउथ कैंपस में ही सॉल्व करेंगे। Annual मोड वाले बच्चों के साथ ये नहीं हो रहा है, उनकी जो भी प्रॉब्लम है वो नॉर्थ कैंपस में ही सॉल्व हो रही है, तो कोई डाउट वाली बात है ही नहीं। ठीक है स्टूडेंट, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब आती है आपके result problem, E R A B fail etcetera etcetera. ठीक है, देखो जो मैंने अभी आपको पीछे बताया वो इससे रिलेटेड है, लेकिन इसके अंदर मैं दो चार चीज़ों को ये प्रूफ करना चाहती हूँ, मतलब समझाना चाहती हूँ, सॉरी प्रूफ बोल दिया, कि बच्चा लोग वो समझ नहीं पा रहे उस चीज़ को, शायद वीडियो के थ्रू समझ जाए, मतलब एक तरीके से प्रूफ दिखाकर। देखो सबसे पहले इधर वाले रिजल्ट पे आओ, इधर यहाँ पर इस बच्चे का फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ का रिजल्ट है, यहाँ पर आपको दे रखा है। ठीक है, अब इसकी जो बच्चे की है लास्ट 204 जो सब्जेक्ट इसका दे रखा है, मतलब इंग्लिश आपका लैंग्वेज थ्रू लिटरेचर वाला, इसके अंदर इसकी ई आर दे रखी है। इस बच्चे का भी सेम यही मसला था। इस बच्चे की हिंदी में एडिशनल सब्जेक्ट तो हिंदी था वो, और इस वाले इंग्लिश वाले सब्जेक्ट दोनों में ई आर थी, लेकिन इसका भी वो हिंदी ठीक हो गया और ये सब्जेक्ट ठीक नहीं हुआ। तो ये बच्चा इस सब्जेक्ट का ई आर देगा। ये इसका कौन से सेमेस्टर में है? इसकी सेकेंड सेमेस्टर में बैक है, तो ये फोर्थ सेमेस्टर में ही बच्चा पेपर देगा। ठीक है, अब इधर वाले रिजल्ट पे देखो तो इसका ये जो है थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन लेगा ये बच्चा, और इसकी फर्स्ट और सेकंड का रिजल्ट आप देख सकते हो। फर्स्ट सेमेस्टर इस बच्चे ने दिया और मुझे मैसेज करके बोला मतलब कि मैम मेरे तो चार सब्जेक्ट में ए बी आ गया है, और मैं कंफ्यूज कि यार चार सब्जेक्ट में ए बी कैसे आ सकता है, या तो उस बच्चे ने पेपर दिया नहीं या फिर कोई और डाउट है। लेकिन यहाँ पर डाउट मेरा बिल्कुल ठीक रहा था। इसका चारों सब्जेक्ट में ए बी इसलिए आया कि वो एबसेंट ही था, वो उसने पेपर ही नहीं दिए थे। मतलब आप मेरा भी इतना पागल बनाओ, सोल वाले बिल्कुल सही आपके मैसेज का रिप्लाई नहीं देते। मुझे अब एहसास हुआ कि आप लोग मुझसे बता नहीं रहे हो कि मैम मैंने पेपर नहीं दिए। मैं जद्दोजहद कर रही हूँ, आप लोगों के लिए मेहनत कर रही हूँ कि यार इस बच्चे ने पेपर दिए थे और इसकी ये भी दे दी, ये दे दी। टीचर्स से बात कर रही हूँ, कॉन्टैक्ट कर रही हूँ, मेल ड्रॉप्स कर रही हूँ। एटलीस्ट आपको बताना तो चाहिए ना कि मैम मैंने पेपर नहीं दिए थे। जब तक आप मुझे ये नहीं बताओगे, मुझे किसी ने आके थोड़ी बताया है, या आपने कॉल करके बताया था मुझे, या आपके घर में से किसी ने मैसेज करा था कि मेरे बच्चे ने पेपर नहीं दिए थे, या आपको मुझे बताना था कि मैम मैंने चार सब्जेक्ट नहीं दिए, मीन्स सेकंड सेमेस्टर नहीं दिया। तो ये जो था, ये अगर बच्चा लोग आपने ऐसा करा है तो मुझे ये मत बोलना कि मैम मेरे चार सब्जेक्ट में ए बी आई है, मेहरबानी करके, नहीं तो मैं बहुत ज़्यादा हाइपर हो जाऊंगी। फिर आप लोग बोलते हो कि मैम आप हाइपर क्यों हो रही हो। मतलब एक लिमिट होती है बच्चों की, आप टीचर्स को भी इतना पागल बनाओ कि वो सब्र कर लें। आपको इतनी नॉलेज होनी चाहिए कि चलो नहीं भी है नॉलेज तो आप ये सोचो कि ठीक है, अगर मैंने मेरे चार सब्जेक्ट में ए बी आई है तो क्यों आई है। अगर मैं आपकी जगह होंगी तो मैं सोचूंगी कि यार चार सब्जेक्ट चारों में क्यों आ गई, जाहिर है पेपर नहीं दिया तो आएगी ही आएगी, इतना मत सोचा करो, ठीक है। अब आते हैं हम आगे एडमिशन प्रॉब्लम पे। एडमिशन प्रॉब्लम चाहे वो थर्ड सेमेस्टर के बच्चे की है या फिफ्थ सेमेस्टर के बच्चे की है, सारे बच्चे इस बात पे फोकस करेंगे प्लीज़। यहाँ पे मैंने सभी कोर्सेज की बात करी है, ठीक है। तो आते हैं आगे। देखो एडमिशन प्रॉब्लम दो टाइप की आ रही है। एक तो ये कि जिस कुछ बच्चों के तो एडमिशन शो ही नहीं हो रहा, और एक तो ये जिस बच्चे का एडमिशन फॉर्म शो हो गया लेकिन सेव करने के बाद string was not recognise as a valid date time ये लिखा हुआ आ रहा है। देखो इसके लिए सबसे पहले मैं आपको ये बोलूँगी कि आप लोगों को नॉर्मली सबसे पहले तो साइबर कैफ़े जाओ, वहाँ पर जाकर उनसे बोलो कि भैया या दीदी जो भी बैठी हो प्लीज़ मेरा फॉर्म फिल कर दीजिए, अपना बारकोड और सोल रोल नंबर दो, वो आपकी आईडी लॉगिन करेंगे और आपका एडमिशन फॉर्म फिल कर देंगे। फिर भी अगर साइबर कैफ़े से आपका शो नहीं हो रहा फॉर्म, तो आप लोगों को मैं आपको आगे ईमेल दिखा देती हूँ, उस पर मेल ड्रॉप करना है।
लेकिन उससे पहले एक बात और कि जैसे कि अगर आप लोगों का थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चों का फॉर्म फिल नहीं हो रहा तो ये बात का आप ध्यान रखना कि आपने एटलीस्ट फर्स्ट ईयर में फर्स्ट सेमेस्टर या सेकंड सेमेस्टर दिया हो, हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा। भले से आपने सेकंड सेमेस्टर नहीं दिया, फर्स्ट दिया है तो उसके बेस पे आपका जो है एडमिशन हो जाएगा। लेकिन अगर आपने एक भी सेमेस्टर नहीं दिया, एडमिशन करवा लिया था, तो बच्चा आप लोगों का जो है थर्ड ईयर, थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन नहीं होगा, आपको फर्स्ट ईयर में अगेन एडमिशन लेना पड़ेगा, वो आपको रिपीट करना पड़ेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, वैसे ही सेम फिफ्थ सेमेस्टर वाले बच्चे के साथ है, अगर उसने सेकंड ईयर का थर्ड सेमेस्टर दिया है, फोर्थ नहीं दिया, फोर्थ दिया है, थर्ड नहीं दिया, तो आपका फिफ्थ सेमेस्टर का फॉर्म शो होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, चाहे साइबर कैफे से हो या आपके मोबाइल में हो। लेकिन आपने एक भी सेमेस्टर नहीं दिया तो आप लोगों का जो है फिफ्थ सेमेस्टर फॉर्म शो नहीं होगा, आप लोगों को सेकेंड ईयर रिपीट करना पड़ेगा। ठीक है, अब जो वो मेल आईडी मैं आपको बता रही हूँ वो है, तीन मेल आईडीज़ हैं, inquiry at the rate sol D U dot A C dot in, admission at the rate sol और admin at the rate sol वाली। ठीक है, आप लोगों को इंक्वायरी वाली पर मेल ड्रॉप करनी है, चाहे कुछ भी हो, इन दोनों पे मत करना, रिप्लाई नहीं आएगा, इस पर रिप्लाई आ जाएगा। ठीक है, बाकी जो है कॉन्टैक्ट्स वगैरह वो तो मैं आपको अगर चाहिए तो मैं कमेंट बॉक्स में शेयर कर दूंगी, अदरवाइज व्हाट्सएप ग्रुप्स में या सब जगह तो आपको प्रोवाइड है ही ऑलरेडी, टेलीग्राम चैनल पे भी। ठीक है स्टूडेंट, ये भी आपकी ख़त्म। अब आती है फ़ी रिसिप्ट वाली बात। देखो फ़ी रिसिप्ट का इस टाइम बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम चल रही है कि आपकी ब्लैंक फ़ी रिसिप्ट यहाँ पर शो हो रही है। ब्लैंक फ़ी रिसिप्ट को आप देख लो, यहाँ पर ना बार कोड है ना कोर्स है, name, father name, mother name, address, email ID, subject, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं। और लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जि-, जिनकी फ़ी रिसिप्ट में सिर्फ सब्जेक्ट्स नहीं हैं, लेकिन उनका जो है बाकी सारी चीज़ें शो हो रही हैं। इस केस में मैं आपको सिर्फ ये बोलना चाहूँगी कि प्लीज़ 24 घंटे 24 आवर्स वेट करो, 24 आवर्स से ज़्यादा वेट करो, आपकी फ़ी रिसिप्ट जनरेट हो जाएगी, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। सेम वही मैं रिज़ल्ट के बारे में बोलना चाहूँगी कि अगर आपके रिज़ल्ट में मदर नेम या फादर नेम शो नहीं हो रहा है, इनफैक्ट आपका नेम भी नहीं हो रहा है, तो उसमें रोल नंबर चेक करके अपना रिज़ल्ट चेक कर लो कि हाँ जी तसल्ली कर लो मेरा ही रिज़ल्ट है, बाकी मतलब मेरा नहीं आपका, तो उसमें आप रुक जाओ और थोड़े टाइम बाद जब अपना रिजल्ट आप अगेन चेक करोगे तो वो मदर नेम वगैरह सब अच्छे से जनरेट होकर आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, इसमें परेशान बिल्कुल भी मत हो स्टूडेंट। ये छोटी-छोटी सी बातें हैं जिस पे आपने ग्रुप्स में भी अनलिमिटेड मैसेजेस कर रखे हैं, टेलीग्राम चैनल भर रखा है पूरा, सब कुछ सब कुछ आपने बिल्कुल आउट ऑफ स्टॉक करवाना चाहती हूँ मैं, लेकिन आप यार करवा ही नहीं रहे हो, कोई बात नहीं। Admission form double triple subject problem, देखो ये वाली जो है ये खैर मैंने अपने पास से डाला है, लेकिन अंदर जब आओगे क्या है इसमें तो आपको पता लग जाएगा। ये वाली बात ये आ रही है कि बच्चों ने, इतने समझदार बच्चे हैं प्यारे प्यारे, इन्होंने मुझसे बोला कि मैम मैं फॉर्म फिल कर रहा हूँ या कर रही हूँ, मेरे पास ये सब्जेक्ट क्यों शो हो रहे हैं।
मैंने कहा बच्चा आप इनको पढ़ चुके हो, ये इसलिए शो हो रहे हैं। तो उस पर मुझसे ये वाली बहस कर रहे हैं कि मैम जब हम पढ़ चुके हैं तो फॉर्म में क्यों शो हो रहे हैं, कि हमें दोबारा पेपर देना पड़ेगा। ऐसे तो आप ज़िंदगी भर बुढ़े हो जाओगे, आपकी जनरेशन्स बोलेंगे कि यार अब आप अभी तक भी ये कर रहे हो। ये कोई बात नहीं होती है बच्चों। आप लोगों ने इतना दिमाग का मेरा मतलब ऐसा कर रखा है कि मैं बताते बताते बिल्कुल पागल हो जाऊंगी एक दिन। आप लोगों के ये सब्जेक्ट्स इसलिए शो हो रहे हैं, अगर आप लोगों को इम्प्रूवमेंट फिल करना है, आप लोगों की ई आर आई है, तो आप लोग अपने फिफ्थ सेमेस्टर या थर्ड सेमेस्टर के सब्जेक्ट्स के साथ इसको फिल करोगे। आई होप आपको मेरी ये लैंग्वेज समझ आ रही हो। नहीं आए तो मैं आपसे इंग्लिश में भी बात कर लूँगी, पंजाबी में भी कर लूँगी, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरी बात को समझो प्लीज़। ये सब्जेक्ट्स आपको इसलिए शो हो रहे हैं क्योंकि मान लो मैं निकी मैम, मेरा, मुझे अभी थर्ड सेमेस्टर में एडमिशन लेना है, ठीक है, लेकिन मेरी फर्स्ट सेमेस्टर में बैक है, तो मेरे यहाँ पर ये चार सब्जेक्ट फर्स्ट सेमेस्टर के शो हो रहे हैं। मेरे पास जो सब्जेक्ट शो हो रहा है मैंने उस पर टिक लगाया और टिक लगाने के बाद इसको अपने पाँच थर्ड सेमेस्टर के सब्जेक्ट्स को फिल करा। फिल करने के बाद यहाँ पर अंडरटेकन का बटन आ रहा है, इस पर क्लिक करा, फिर इसको सेव करा। उसके बाद ये सेव हो गया, मैंने जाकर इसकी पेमेंट कर दी। तो ये इसलिए दे रखे हैं आपके पुराने सारे सब्जेक्ट्स कि आप लोगों को अगर बाई चांस किसी के अंदर इम्प्रूवमेंट या फिर ई आर फिल करनी है तो आप लोग इसके अंदर ही अपने फॉर्म को फिल करोगे। ये वाली बात को ध्यान में रखना, ठीक है। ये आपकी फी रिसिप्ट वाली प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई। एक बात और, एनुअल मोड के जो स्टूडेंट्स हैं, एनुअल मोड के स्टूडेंट्स के जो एडमिशन है वो अभी तक स्टार्ट नहीं हुए हैं। तो भाई देखो, एडमिशन्स के लिए मैं आप लोगों को बहुत बार बोल चुकी हूँ कि आप लोग प्लीज़ या तो सोल डिपार्टमेंट विजिट करें या फिर मेल करें या कांटेक्ट करें, जो भी करें वो आप जल्द से जल्द करें कि आप लोगों के फॉर्म और जो भी हैं वो कब निकलेंगे, क्योंकि एनुअल मोड के स्टूडेंट्स के रिगार्डिंग कोई भी न्यूज़ अभी तक अपडेट नहीं की गई है, कोई भी नोटिस नहीं आया है। तो मेहरबानी करके प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा अपना दिमाग, हाथ पैर सब कुछ चलाइए और जाइए, आपका जाने में कुछ नहीं जा रहा, लेकिन आप आउट ऑफ दिल्ली हैं तो आप कांटेक्ट करें या अपने किसी फ्रेंड से पूछ लीजिए। बाकी मेरी कल टीचर से दोबारा बात होती है तो मैं आप लोगों को inform कर दूंगी एनुअल मोड के स्टूडेंट्स को कि आप लोगों के लिए ये वाली इन्फॉर्मेशन या फिर नोटिस वगैरह आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। आई होप अब आप लोगों का कोई भी डाउट नहीं रहा हो। वैसे तो होगा, मुझे पता है, लेकिन इन केस हो भी ना तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.